नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज का हमारा महत्वपूर्ण कंटेंट और चैप्टर है वह लोकतंत्र और विविधता। ये अपनी टेंथ क्लास की लोकतांत्रिक राजनीति का चैप्टर है। तो लोकतंत्र सबको पता है, लोगों का लोगों के द्वारा लोगों के लिए शासन व्यवस्था होती है, वो होती है लोकतंत्र। या विविधता, विविधता यानी लोकतंत्र में विविध प्रकार की जाति, धर्म, समुदायों के लोग रहते हैं। तो सामाजिक असमानता तो आपने सुना होगा, सामाजिक असमानता तो आप सबको पता है कि सामाजिक असमानता, समाज में असमानता होती है, वो क्या है। आज हम इसमें महत्वपूर्ण पढ़ेंगे कि सामाजिक विभाजनों की राजनीति को प्रभावित करने वाले कोई दो कारकों की चर्चा कीजिए। सामाजिक विभाजन क्या होते हैं और सामाजिक विभाजन को प्रभावित करने वाले, सामाजिक विभाजनों की राजनीति को प्रभावित करने वाले दो कारक कौन से हैं। तो अपनी पहचान को लेकर लोगों की धारणा होती है कि यदि वह अकेले हैं तो उनकी पहचान का रह पाना मुश्किल है। वो अकेले होंगे तो उनकी खुद की पहचान का रह पाना मुश्किल है। ये लोगों की धारणा होती है जो राजनीति को प्रभावित करती है। सरकार की क्या प्रतिक्रिया होती है? यदि किसी समुदाय के वाजिब मांगों को सरकार द्वारा नहीं माना जाता तो इससे सामाजिक विभाजन होता है, जिससे देश की एकता और अखंडता को खतरा हो सकता है। सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजन का रूप ले लेते हैं, तो सामाजिक अंतर क्या है, फिर सामाजिक विभाजनों का रूप कैसे ले लेते हैं। तो एक सामाजिक असमानता एक सामाजिक विभाजन का रूप ले लेती है जब ये कुछ अन्य सामाजिक असमानता एक साथ आ जाएं। जैसे गोरे लोग हैं वो अमीर भी होते हैं और शक्तिशाली भी होते हैं, वहीं अश्वेत जो लोग होते हैं यानी काले लोग होते हैं वो गरीब और बेघर भी होते हैं, जिस कारण उनके साथ भेदभाव किया जाता है। जब एक प्रकार का सामाजिक अंतर दूसरे से अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है तो वो सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है, यानी वहाँ समाज है वो टूट जाता है। विभाजन मतलब टूटना। सामाजिक विभाजन से निपटने के लिए लोकतंत्र कैसे सहायक है? सबसे शासन, सबसे श्रेष्ठ शासन व्यवस्था कौन सी होती है? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था होती है। तो अब ये प्रश्न उठता है कि सामाजिक विभाजन से निपटने के लिए समाज टूटे नहीं, उसका विभाजन नहीं हो, तो क्या लोकतांत्रिक व्यवस्था सहायक है? बिल्कुल सहायक है। लोकतंत्र में क्यों सहायक है? क्योंकि लोकतंत्र में समुदायों के लिए शांतिपूर्ण तरीके से उनकी शिकायतों को सुनना संभव है। लोकतंत्र सामाजिक विविधता को समायोजित करने में सबसे अच्छा तरीका है, इसलिए लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था सामाजिक विभाजनों से निपटने में सहायक है।
सामाजिक विभाजन और राजनीति परस्पर संबंधित हैं, समझाइए। जब सामाजिक विभाजन हो और वहाँ राजनीति भी हो जाए तो वहाँ कहने का मतलब जहाँ सामाजिक विभाजन हो वहाँ राजनीति भी अपनी रोटियाँ बहुत सेकती है, तो वहाँ राजनीतिक व्यवस्था है वो किस प्रकार की हो जाती है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में अलग अलग राजनीतिक दल एक दूसरे के विरुद्ध चुनाव लड़ते हैं और अधिक से अधिक वोट पाने की होड़ उनके बीच होती है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करते हो और जनता से बहुत बड़े बड़े वायदे भी करते हैं, किसी विशेष समूह के पक्ष में बोलते भी हैं ताकि वे उनके पक्ष में मतदान कर सकें। इसलिए राज स्पष्ट है कि लोकतंत्र में सामाजिक विभाजन और राजनीति परस्पर अंतर संबंधित हो जाते हैं। इस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस किस प्रकार से स्टेज पर अपना वो जब उनको इनाम बांटा जा रहा था, पुरस्कार बांटा जा रहा था, तो किस तरीके से वो जाते हैं, नंगे पांव जाते हैं। जिस प्रकार तो इस टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस ने किस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का ध्यान आकर्षित किया था, तो उन्होंने अमरीकी अश्वेत लोगों को गरीबी जताने के लिए जूतों के के बिना जूतों के, यानी जूते उन्होंने निकाल दिए थे, केवल मोजे पहनकर पुरस्कार ग्रहण किया था ताकि वो दिखा सकें अमरीकी लोगों को कि अश्वेत लोग हैं वो गरीब हैं। टोनी स्मिथ ने अश्वेत लोगों के आत्मगौरव का प्रतीक अपने गले में मफलर पहना। अश्वेत लोगों का आत्मगौरव का प्रतीक क्या था? काला मफलर। और वो उसने उन्होंने जब पुरस्कार ग्रहण करते समय पहना तो ये अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का ध्यान आकर्षित करने वाली बातें थी। जॉन कार्लोस ने मारे गए अश्वेत लोगों की याद में काले मनकों की माला पहनी थी, तो काले मनकों की माला पहनी, काला मफलर पहना और बिना जूतों के केवल मोजे पहने उन्होंने पुरस्कार ग्रहण किया था। अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। ये अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज अपनी चल रही है, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से मत अति महत्वपूर्ण है। और अगले जो अभी अपना एग्जाम होने वाला है इसमें आपको यहाँ से कई प्रश्न देखने को मिलेंगे। अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ तक चला था, ये साल याद रखें। ये घटनाओं और सुधार आंदोलन का एक सिलसिला था जिसका उद्देश्य अफ्रो अमेरिकन लोगों के विरुद्ध होने वाले जो भेदभाव था, नस्लीय भेदभाव बोलते हैं जिसको, यानी रंग के आधार पे जो भेदभाव हो उसे बोलते हैं नस्लीय भेदभाव। और इसको चलाने वाले कौन थे? Martin Luther King.
सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति के कारण कौन से होते हैं? समाज में भेदभाव क्यों उत्पन्न हो जाते हैं? तो सामाजिक विभाजन के अधिकांश जन्म पे आधारित होते हैं। समाज में लोगों का जन्म जिस समुदाय में हो जाता है, जिस परिवार में हो जाता है, वो उसी के परिवार के हो जाते हैं। हमारा जीवन उस समुदाय में होता है, परिवार में होता है, तो हम उसके सदस्य बन जाते हैं। जैसे जाति और नस्लीय अंतर हो जाता है। आर्थिक असमानताओं के कारण भी सामाजिक भेदभाव होता है। उदाहरण के लिए एक ही परिवार में धनी और गरीब व्यक्ति प्राय एक दूसरे से घनिष्ठ संबंध नहीं रखते, क्योंकि वे अपने को अलग महसूस अनुभव कराते हैं। क्या सामाजिक अंतर सभी देशों में अस्तित्व रखते हैं? सामाजिक अंतर क्या सभी देशों में पाए जाते हैं? प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है। तो हाँ, बिल्कुल सभी देशों में सामाजिक अस्तित्व होता है, सामाजिक अंतर होता है। समाज में रहने वाले लोगों के बीच का अंतर सामाजिक अंतर कहलाता है। अधिकतर देशों में सामाजिक अंतर पाया जाता है, वो चाहे देश बड़ा हो छोटा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे भारत में और बेल्जियम का उदाहरण हम लें, या लें हम जर्मनी और स्वीडन का, तो वहाँ भी समरूप समाज है, लेकिन फिर भी दुनिया के दूसरे हिस्सों में पहुँचने वाले लोगों के कारण वहाँ तेज़ी से सामाजिक अंतर है वो बढ़ रहा है। नेक्स्ट अपना चैप्टर होगा जाति, धर्म और लैंगिक मसले। जाति आपको पता ही है, धर्म आपको पता ही है, लैंगिक मसले यानी महिला और पुरुष वाले से संबंधित मसले। अधिकार और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी करने वाले व्यक्ति क्या कहलाते हैं? जो जो व्यक्ति अधिकार और अवसरों में स्त्री और पुरुष की बराबरी की बात करता है उसे क्या कहेंगे? नारीवादी। उसे नारीवादी कहेंगे क्योंकि वो नारी का सपोर्ट कर रहा है, नारी महिला और पुरुष के बराबर अधिकारों की बात कर रहा है। धर्म और समुदाय का मुख्य आधार मानने वाले व्यक्ति क्या कहलाते हैं? जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाले व्यक्ति क्या कहलाते हैं? व्यक्तियों के बीच धर्म आस्था के आधार पर भेदभाव करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? तो धर्म में सभी राजनीति से, धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। धर्म का मतलब है नैतिक मूल्य। ये किसने कहा था? धर्म को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का मतलब है नैतिक मूल्य। ये कहा था महात्मा गांधी, ये गांधी जी ने कहा था। सांप्रदायिक समस्या तब शुरू हो जाती है जब राष्ट्र को क्या मान लिया जाता है? धर्म के आधार पे। राष्ट्र को धर्म, धर्म है वो राष्ट्र का आधार मान लिया जाए। जैसे भारत में धर्म को राष्ट्र का आधार नहीं माना गया है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, भारत का पड़ोसी देश है पाकिस्तान, वहाँ धर्म को आधार माना गया है, तो वहाँ सांप्रदायिकता की समस्या शुरू हो होती है। जाति पर आधारित विभाजन सिर्फ भारतीय समाज में ही देखने को मिलते हैं।
वर्ण व्यवस्था अन्य जातीय समूह में भेदभाव और उन्हें अपने से अलग करने की धारणा पर आधारित होते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति में ये आपके रिक्त स्थान हैं और इनकी आंसर दिए हुए हैं, इसमें से आप इनको हल करें। भारत में जनगणना 2011 के अनुसार महिलाओं की साक्षरता दर कितनी है? तो सभी भारत में चौवन प्रतिशत है वो महिलाओं की साक्षरता दर है। जातिवाद से आप क्या समझते हैं? राजनीति में जाति के विभिन्न रूपों को समझाना है। भारतीय राजनीति में जाति की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। तो उम्मीदवारों का चुनाव जाति के आधार पर किया जाता है और राजनीतिक दल उम्मीदवारों का चुनाव करते समय जातियों की संख्या कितनी है, उस क्षेत्र में रहने वाले जाति की संख्या कितनी है, उसका ध्यान रखते हैं ताकि चुनाव जीता जा सके। तो उम्मीदवार को खड़े करते समय जातियों का ध्यान रखा जाता है। सरकार के गठन में जब सरकार बन रही होती है तो भी जातियों का प्रतिनिधित्व का ध्यान रखा जाता है। जातिगत भेदभाव में भड़काकर वोट पाने की कोशिश भी की जाती है, जब वो वोट बैंक बढ़ाने के लिए। जातिगत गोलबंदी और निम्न जातियों में राजनीतिक चेतना का उदय। जातिवाद से आशय क्या है? या कि जाति ही सामाजिक समुदाय के गठन का एक मात्र आधार है और एक जाति के लोगों के हित एक जैसे होते हैं, ये उनके पीछे मान्यता होती है। भारत में राजनीति में जाति और जाति के अंदर राजनीति, इस कथन के पक्ष में तर्क देने हैं आपको। तो कौन से तर्क देंगे आप? क्या क्या भारत में जाति में राजनीति और जाति के अंदर राजनीति, ये कथन है, ये सही है। तो ये इसके पक्ष में हम कह सकते हैं कि उम्मीदवारों का चयन जातियों के हिसाब से होता है, सरकार के गठन में जातियों के प्रतिनिधित्व का ध्यान रखा जाता है। जाति के अंदर राजनीति, जैसे एक जाति अपने दम पर सत्ता पर कब्जा नहीं कर पाती, इसलिए ये ज़्यादा राजनीतिक ताकत पाने के लिए दूसरी जातियों से भी समझौता कर लेती है। एक ही जाति के लोग अलग व्यक्तियों के नेतृत्व अलग अलग दलों में विभाजित हो जाते हैं। जाति व्यवस्था के प्राचीन स्वरूप में बदलाव लाने के कारकों की कारकों को लिखना, कौन से कारक हैं जो जाति व्यवस्था के प्राचीन स्वरूप में बदलाव ला रहे हैं? तो जाति व्यवस्था प्राचीन समय में ज़्यादा कठोर थी, तो वर्तमान में कौन से कारण हैं जिनके कारण बदलाव आ रहे हैं? जाति प्रथा में परिवर्तन, भारत के आर्थिक विकास, भारत आर्थिक विकास कर रहा है तो परिवर्तन आ रहा है, शहरीकरण बढ़ रहा है, साक्षरता की दर भी बढ़ रही है, शिक्षा के विकास, पेशा चुनने यानी अपना रोजगार चुनने की आज़ादी भी है, स्वतंत्रता ये भी कारण है।
तो जाति व्यवस्था का जो प्राचीन रूप है उसमें बदलाव के कारण है बढ़ता हुआ शहरीकरण, आर्थिक विकास, साक्षरता की दर, शिक्षा का विकास और रोजगार के अवसर, जमींदारी व्यवस्था का कमजोर पड़ना आदि कारण। जातिगत असमानता के तीन उदाहरण और उस असमानता को दूर करने के आप, के लिए आप क्या सुझाव देंगे, ये प्रश्न अपना बन रहा है। तो जातिगत असमानता के उदाहरण जैसे ऊंच नीच आधारित व्यवस्था, व्यवसाय में भी भेदभाव होता है, विवाह में भेदभाव होता है। दूर करने के सुझाव क्या देंगे हम? संवैधानिक प्रावधानों का कठोरता से पालन हो, संविधान में जो प्रावधान किए गए उनका कठोरता से पालन हो, शिक्षा के प्रसार द्वारा जित शिक्षा का स्तर बढ़ेगा तो ये सब व्यवस्थाएं ये कमज़ोर हो जाएंगी अपने आप। अंतर्जातीय विवाह को प्रोत्साहन देना। लैंगिक विषमता को समझाइए। तो लैंगिक असमानता या विषमता, लैंगिक असमानता का आधार स्त्री पुरुष दोनों के बीच प्रचलित रूढ़ी रूढ़िवाद है या जो प्राचीन समय से चली आ रही धारणाएं हैं वो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। उदाहरण के लिए महिलाओं की मुख्य जिम्मेदारी जैसे गृहस्थी चलाना मानते हैं, बच्चों का पालन पोषण करना मानते हैं, तो ये कार्य अधिकतर परिवारों के श्रम के लैंगिक विभाजन में झलकती है। तो श्रम का लैंगिक विभाजन समाज करता है। सांप्रदायिकता क्या है, भारतीय राजनीति में इसके रूप कौन से हैं? तो भारत में राजनीति को धर्म से अगर जोड़ दिया जाए या कहें कि हम अपने धर्म को श्रेष्ठ बताकर दूसरे धर्मों को कम कमतर आंकना और इस बात के आधार पर विवाद करना, लड़ाई झगड़ा करना, दंगा करना सांप्रदायिकता कहलाती है। और ये समाज की वह स्थिति है जिसमें विभिन्न धार्मिक समूह अपनी कोई भी धार्मिक समूह अन्य धार्मिक समूह पर श्रेष्ठता साबित करने का प्रयास करता है, चाहे वो धर्म के आधार पर हो, अलग राष्ट्र बनाने की बात करनी पड़े। भारतीय राजनीति में सांप्रदायिकता की अभिव्यक्ति के रूप कौन से हैं? जैसे धार्मिक पूर्वाग्रह रखना, बहुसंख्यकवाद, कोई धर्म बहुसंख्या में होगा तो वो अल्पसंख्यक धर्मों पर इस प्रकार के कार्य कर सकता है, यानी उनको कमतर आंक सकता है। सांप्रदायिक हिंसा को बढ़ावा दिया जा सकता है, धर्म के आधार पर राजनीतिक गोलबंदी की जा सकती है। भारत में महिलाओं को राजनीतिक प्रतिनिधित्व देने हेतु क्या प्रयास किए गए हैं, तर्क दीजिए। कोई तीन आपको बताने कि कौन कौन से प्रयास भारत में राजनीतिक प्रतिनिधित्व महिलाओं को देने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, क्या आपको लग रहा है ऐसा? तो भारत में पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कुछ संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं, जैसे पंचायत पंचायत और नगर पालिका में एक तिहाई महिलाएं यानी तैंतीस प्रतिशत महिलाओं को आरक्षण देने की बात कही गई है। तो ये हम कह सकते हैं कि प्रतिनिधित्व देने की व्यवस्था की गई है। और ये कब की गई है आपको भी पता है, उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था पंचायती राज और नगरीय निकायों के लिए, तब तैंतीस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। लोकसभा और विधानसभा, केंद्र में लोकसभा यानी संसद और राज्यों में विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कोई प्रतिनिधित्व नहीं है, ध्यान रखें आप। महिला संगठनों कार्यकर्ताओं ने लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित करने की मांग की है। संसद में लंबे समय से लंबित विधेयक है, लेकिन उस पर अभी तक आरक्षण की कोई व्यवस्था नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर है जन संघर्ष और आंदोलन। जन संघर्ष यानी जनता का संघर्ष और आंदोलन। दबाव समूह और आंदोलन में अंतर क्या है? दबाव समूह यानी कोई भी हित समूह है तो वो दबाव बनाकर सरकार से अपनी बातें मनवा ले तो उसे कहते हैं दबाव समूह। दबाव संगठनों का आधार मजबूत होता है, जबकि जन आंदोलनों का संगठन है वो कमज़ोर होता है। दबाव समूह के फैसले औपचारिक ढंग से लिए जाते हैं, परंतु आंदोलनों में अनौपचारिकता होती है। दबाव समूह के फैसले आंदोलन के फैसले की तुलना में लचीले होते हैं। दबाव समूह जनता की भागीदारी पर निर्भर नहीं होते, जबकि आंदोलन है वो जनता की भागीदारी पर निर्भर करते हैं। दबाव समूह और राजनीतिक दल में अंतर बताना है। दबाव समूह का देश की सत्ता संभालने का कोई लालच नहीं होता, जबकि राजनीतिक दल लालच के लिए ही, सत्ता के लालच के लिए ही चुनाव लड़ते हैं। कोई भी कार्य करते हैं उनके पीछे चुनावी लालच होता है, सत्ता का लालच होता है राजनीतिक दलों में। दबाव समूह का उद्देश्य सीमित होता है, जबकि राजनीतिक दलों का उद्देश्य वो विस्तृत होता है। दबाव समूह के सदस्यों की संख्या राजनीतिक दलों के सदस्यों से कम होती है। दबाव समूह के उदाहरण ले, जैसे वकीलों का ग्रुप हो तो जैसे वकील एसोसिएशन, टीचर्स का संगठन हो तो टीचर्स एसोसिएशन, शिक्षक ट्रेड एसोसिएशन और ट्रेड यूनियन जैसे मजदूरों का संगठन। राजनीतिक दलों के उदाहरण लें जैसे भाजपा, भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस आदि। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। एक तरफ आंदोलन, एक तरफ संगठन है, एक तरफ संघर्ष है, तो किसी विशेष समूह के हितों को बढ़ावा देने वाले संगठन को क्या कहेंगे? किसी विशेष समूह के हितों को बढ़ावा देने वाला संगठन कौन सा है यहाँ? ज, जन आंदोलन, जन सामान्य के हितों को बढ़ावा देने वाला संगठन किसी सामाजिक समस्या के समाधान के लिए चलाया गया ऐसा संघर्ष जिसमें संगठनिक संरचना भी हो और नहीं भी हो, वर्ग विशेष के हित समूह, ऐसा संगठन जो कल्याणकारी सत्ता पाने की इच्छा से लोगों को लामबंद करता हो, लोक कल्याणकारी हित समूह। इसमें हम मिलान करेंगे तो हम करेंगे किसी विशेष किसी विशेष समूह के हितों को बढ़ावा देने वाले संगठन को वर्ग विशेष के हित समूह। जन सामान्य के हितों को बढ़ावा देने वाले को क्या कहेंगे? लोक कल्याणकारी, लोगों के कल्याण के लिए कार्य कर रहा है। किसी सामाजिक समस्या के समाधान के लिए संगठन बन भी सकता, नहीं भी बन सकता, तो इसको क्या कहेंगे? आंदोलन। ऐसा संगठन जो राजनीतिक सत्ता पाने के लिए लामबंद हो तो उसे राजनीतिक दल कहेंगे। सत्ता की इच्छा हो तो राजनीतिक दल हो जाएगा। दबाव समूह, दबाव समूह कौन सा होगा? इनमें से नर्मदा बचाओ, असम गण परिषद, महिला आंदोलन, खाद विक्रेता का संघ। तो इसमें दबाव समूह जैसे खाद बेचने वालों का संगठन हो गया, खाद विक्रेताओं का संगठन। लंबी अवधि का आंदोलन कौन सा हुआ? महिला आंदोलन। एक मुद्दे पे आधारित आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा नदी पर बांध बनाए जा रहे हैं तो वहाँ से लोगों को विस्थापित किया जा रहा है, उसी के लिए एक आंदोलन है। राजनीतिक दल असम गण परिषद राजनीतिक दल है। नेपाल और बोलिविया के जनसंघर्ष में क्या समानता है? क्या समानता मानते हैं? दोनों हैं तो जनसंघर्षी। नेपाल का आंदोलन, बोलिविया का जल विद युद्ध, दोनों लोकतांत्रिक आंदोलन थे। बिल्कुल लोकतांत्रिक तरीके से चलाए जा रहे आंदोलन थे। दोनों संघर्षों में सफलता मिली तथा लोकतंत्र प्रेमियों के लिए प्रेरणा का स्रोत भी है। नेपाल और बोलिविया के आंदोलन में असमानता क्या थी? दोनों लोकतांत्रिक थे, लोकतांत्रिक प्रेमियों के लिए प्रेरणा स्रोत थे, तो फिर अंतर क्या था? अंतर देख लेते हैं हम। नेपाल में चले आंदोलन का लक्ष्य लोकतंत्र को पुनः स्थापित करना था, जबकि बोलिविया के आंदोलन का लक्ष्य लोकतंत्र को सुदृढ़ करना था। यहाँ लोकतंत्र पुनः स्थापित करना, यहाँ लोकतंत्र को सुदृढ़ करना। नेपाल का आंदोलन सरकार के राजनीतिक स्वरूप के विरुद्ध था, जबकि बोलिविया का संघर्ष सरकार की एक विशेष नीति के खिलाफ था। यहाँ राजनीतिक स्वरूप के खिलाफ खिलाफ था, ये एक सरकार की नीति के खिलाफ था। बामसेफ क्या है, इसके उद्देश्य लिखिए। बामसेफ का पूरा नाम पूछा गया था पिछली बार, तो ये नाम भी याद रखना अपनों आपको। बामसेफ का पूरा नाम backward and minority communities employees federation. BAMCEF क्या है ये भी पूछा गया था। बामसेफ का पूरा नाम आपको ध्यान रखना है। क्या है ये? ये मुख्यतः कर्मचारियों का, सरकारी कर्मचारियों का एक संगठन है। ये प्रश्न पूछा गया था। सरकारी कर्मचारियों का एक संगठन। ये संगठन जातिगत भेदभाव के खिलाफ अभियान चलाता है। जातिगत जाति के आधार पर जो भेदभाव होते हैं उसके खिलाफ अभियान चलाता है। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य सामाजिक न्याय प्राप्त करना और सामाजिक समानता हासिल करना है। दबाव समूह किसे कहते हैं, उदाहरण देना है। वो संगठन या समूह जो सरकार की नीतियों के खिलाफ होते हैं और उनसे असंतुष्ट होते हैं तो सरकार पर दबाव बनाते हैं, उन सरकार को प्रभावित करते हैं और अपनी इच्छा के अनुसार सरकार की मांगों को मनवा सकते हैं, सरकार पे दबाव बना सकते हैं, इसलिए इन्हें कहते हैं दबाव समूह।
वर्ग विशेष के हित समूह जैसे मजदूरों का संगठन, व्यवसायी लोगों का संगठन, पेशेवर जैसे वकीलों का संगठन, डॉक्टरों का, शिक्षकों का, ये वर्ग विशेष के संगठन है। जन सामान्य के हित समूह जैसे में मान लें हम मानव अधिकारों का संगठन, बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध लड़ने वाले मजदूरों का संगठन। बोलिविया के जल युद्ध का के बारे में बताना है, तो बोलिविया के बारे में तो हम ऊपर बात कर चुके हैं कि किस प्रकार का था ये। राजनीतिक दल नेक्स्ट चैप्टर होगा अपना, तो इनमें से कौन बहुजन पार्टी के संस्थापक हैं? काशीराम बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक हैं। भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत क्या है? समग्र मानवतावाद। राजनीतिक दल और उनके चुनाव चिन्ह से सुमेलित करना है। राष्ट्रीय दल का चुनाव चिन्ह क्या है और स्थापना वर्ष क्या है? तो कांग्रेस का चुनाव चिन्ह दाहिना हाथ है उन्नीस सौ इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी में। भारतीय जनता पार्टी कमल का फूल, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी। बहुजन समाज पार्टी की चुनाव चिन्ह हाथी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापना हुई, इसके हथौड़ी और दराती। कांग्रेस पार्टी एनसीपी घड़ी है इसका चुनाव चिन्ह और उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना हुई। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस फूल और घास है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई। ये सब राष्ट्रीय पार्टियां थी, तो राष्ट्रीय पार्टियों के नाम आ जाएं तो भी आपको याद रखना है। क्षेत्रीय पार्टी दो, क्षेत्रीय पार्टी दो, राष्ट्रीय पार्टी आपको याद होनी चाहिए। 2004 में चुनाव लोकसभा भारत के कितने प्रमुख गठबंधन थे? दो थे, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन जिसको एनडीए बोलते हैं और दूसरा था संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन जिसको बोलते हैं यूपीए। तो 2004 के चुनाव में लोकसभा भारत में कितने प्रमुख संगठन थे? वाम मोर्चा, तो ये उपरोक्त सभी थे। क्षेत्रीय पार्टियां, अगर आपसे क्षेत्रीय पार्टी पूछ ली जाए, जैसे समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में है, शिरोमणि अकाली दल पंजाब में है, डीएमके अन्ना डीएमके तमिलनाडु में है, शिवसेना महाराष्ट्र में, जनता दल और राष्ट्रीय जनता दल बिहार में, national conference Jammu Kashmir, Telugu Desam party Andhra Pradesh. Bharat में कौन सी दलीय व्यवस्था है? तो भारत में दलीय व्यवस्था है वो है बहुदलीय, यानी भारत में दो या दो से अधिक दल हैं। बहुजन समाज पार्टी की विशेषता, क्योंकि दलीय व्यवस्था एक दलीय, द्विदलीय और बहुदलीय।
बहुदलीय मतलब दो से अधिक दल हो जहाँ, तो भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। तो आपको पता ही है कि हाँ, बीजेपी, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, राप पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, ये पार्टी, समाजवादी पार्टी, कितनी पार्टियां हैं। बहुजन समाज पार्टी की विशेषता दलित एवं आदिवासियों की हितैषी है, धार्मिक अल्पसंख्यकों की हितैषी है, पिछड़ी जातियों कमजोर वर्ग की हितैषी, उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका। बहुजन समाज पार्टी से संबंधित व्यक्ति हैं, कौन है बहुजन समाज पार्टी से संबंधित? साहू जी महाराज, मायावती, पेरियार स्वामी, बी आर अंबेडकर, महात्मा फुले, उपयुक्त सभी। भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण, मान्यता और चुनाव चिन्ह प्रदान करने वाली संस्था कौन सी है? तो भारतीय निर्वाचन आयोग दलों को पंजीकरण करती है, मान्यता देती है, चुनाव चिन्ह देती है। भारत में कम्युनिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था? तो 1925 में हुआ था भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई। ममता बनर्जी किस पार्टी की संस्थापक हैं? All India Trinamool Congress party की संस्थापक हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी। ऊपर देखा हमने, तृणमूल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसके संस्थापक कौन है? ममता बनर्जी। वर्तमान में एकमात्र महिला मुख्यमंत्री हैं जो कि पश्चिमी बंगाल की ममता बनर्जी। बहुदलीय व्यवस्था में अनेक पार्टियां चुनाव लड़े सत्ता में आने के लिए आपस में हाथ मिला लेती हैं, तो इसे क्या कहा जाता है? दलीय गठबंधन। भारत में सबसे पुराना राजनीतिक दल है वो कौन सा है? तो भारत में सबसे पुराना राजनीतिक दल है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी में हुई थी, जब देश आज़ाद भी नहीं हुआ था। तो स्वतंत्रता संग्राम इसी पार्टी के नेतृत्व में लड़ा गया था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी। किस दल के हाथ में सत्ता रहती है? जिस दल के हाथ में सत्ता रहती है वो क्या कहलाता है? सत्ताधारी दल। किस देश में द्विदलीय व्यवस्था है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में द्विदलीय व्यवस्था है। संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, इन देशों में द्विदलीय व्यवस्था है। चीन में एकदलीय व्यवस्था है, भारत में बहुदलीय व्यवस्था है, पाकिस्तान में भी बहुदलीय व्यवस्था है। 2019 में भारत में राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी थी? आठ। राष्ट्रीय दलों की संख्या पूछी गई है। एक दलीय व्यवस्था वाला देश कौन सा है? चीन है। इनमें से राजनीतिक दल का कार्य है चुनाव लड़ना, नीतियां बनाना, सरकार बनाना, उपयुक्त सभी है राजनीतिक दलों के कार्य। इनमें से राजनीतिक दल का प्रमुख अंग कौन सा होता है? राजनेता होते हैं, बिल्कुल होते हैं। राजनीतिक दलों में राजनेता तो होते ही होते हैं, सक्रिय सदस्य भी होते हैं, अनुयायी भी होते हैं उनके, उपयुक्त तो सभी होते हैं।
तो राजनेता, सक्रिय सदस्य, अनुयायी, लोगों का वह समूह जो सत्ता प्राप्त करने के उद्देश्य से समान विचारधारा के आधार पर गठन बन, संगठन बना लेते हैं, उसे क्या कहते हैं? राजनीतिक दल। समान विचारधारा के आधार पर जो संगठन बनता है उसे कहते हैं राजनीतिक दल। ए ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। लोकतंत्र के परिणाम, नेक्स्ट चैप्टर होगा अपना लोकतंत्र का परिणाम। तो लोकतंत्र की परिभाषा सबको पता है, जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन व्यवस्था होती है, वो होती है लोकतंत्र। और ये परिभाषा किसने दी थी? अब्राहम लिंकन ने। जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन, अमेरिकी राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन। लोकतंत्र की दो विशेषता और लाभ बतानी है। लोकतंत्र जन, जनता का शासन है, बिल्कुल नागरिकों के बीच समानता को बढ़ा देता है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ा देता है। व्यक्ति की गरिमा लोकतंत्र के लिए महत्वपूर्ण होती है। गलतियों को सुधारने की अनुमति देता है, बिल्कुल देता है। एक वैध शासन व्यवस्था है। लोकतंत्र में वैध, लोकतंत्र को वैध शासन व्यवस्था क्यों माना जाता है, क्या कारण है? तो ये जनता की चुनी हुई सरकार होती है, इसलिए जनता के प्रति जवाबदेह होती है। इसमें पारदर्शिता होती है, यानी ये जनता के लिए काम करती है। ये जिम्मेदार सरकार भी होती है जो नागरिकों के विचारों, उम्मीदों को ध्यान में रखती है और ये जनता द्वारा ही चुनी जाती है। 1950 से 2000 तक की शासन व्यवस्था में आर्थिक समृद्धि बेहतर हुई। तो ऐसा तानाशाही व्यवस्था में देखा गया था कि इस समय इनमें आर्थिक समृद्धि है वो तेज़ी से हुई। देश की आर्थिक समृद्धि को निर्धारित करने वाले कारक कौन से होते हैं? सरकार का रूप कौन सा है, जनसंख्या कितनी है, वैश्विक स्थिति क्या है, विश्व के अन्य देशों से उसका किस तरीके से व्यवहार है, अन्य देशों से सहयोग, देश द्वारा तय की गई नई आर्थिक तय की गई जो आर्थिक प्राथमिकताएं वो कैसी हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था तानाशाही से क्यों बेहतर होती है। ऊपर हमने देखा कि आर्थिक विकास तो जो तानाशाही व्यवस्था है उसमें अच्छा होता है, लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्था तानाशाही से बेहतर क्यों होती है? क्योंकि लोकतंत्र में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होते हैं, बिल्कुल। लोकतंत्र में नीति और निर्णयों पर खुली बहस होती है। तानाशाही सरकार की तुलना में लोकतांत्रिक सरकार की कमियां कौन सी होती हैं? तो लोकतांत्रिक शासन में सरकार में निर्णय लेने में अधिक समय लगता है, क्योंकि जनता की चुनी हुई सरकार होती है तो निर्णय लेने में समय लगता है, जबकि तानाशाही शासन में बहुत कम समय में निर्णय ले लिया जाता है। लोकतांत्रिक सरकार में धन अधिक खर्च होता है, जबकि तानाशाही शासन में कम खर्च में भी काम चल जाता है। तानाशाही शासन में भ्रष्टाचार उच्च स्तर का होता है, जबकि लोकतांत्रिक शासन में हर स्तर पर भ्रष्टाचार होता है। किस शासन प्रणाली में व्यक्ति की गरिमा, राजनीतिक समानता और महिलाओं की समानता पर सर्वाधिक जोर दिया जाता है, ये सर्वाधिक सुरक्षित होते हैं? तो ये लोकतांत्रिक व्यवस्था है जहाँ व्यक्ति की गरिमा पे ध्यान दिया जाता है, राजनीतिक समानता और महिलाओं की समानता पर ध्यान दिया जाता है, वो होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था। लोकतंत्र का एक राजनीतिक पक्ष आपको लिखना है तो मतदान और चुनाव लड़ने का अधिकार है, वो लोकतंत्र में राजनीतिक पक्ष है। तानाशाही शासन की दो विशेषताएं लिखनी, कमियां बतानी, तो कम खर्चीला शासन है और प्रशासन में स्थिरता रहती है। व्यक्ति की गरिमा की उपेक्षा, कमी बता रहे हैं, दो तो विशेषता बता दी, दो कमियां भी बतानी। व्यक्ति की गरिमा का कोई वहाँ ध्यान नहीं रखा जाता, यानी उपेक्षा होती है। राजनीतिक समानता की भी वहाँ उपेक्षा होती है। किन्हीं दो देशों के नाम बताने जहाँ पर लोकतंत्र मजबूत और सफल है। भारत है, संयुक्त राज्य अमेरिका है और इंग्लैंड है। दो तानाशाही देशों के नाम भी बताने हैं, उत्तरी कोरिया और चीन। उत्तरी कोरिया के तानाशाही तो आप देखते ही हैं, किम जोंग उन, और चीन एक दलीय शासन व्यवस्था वाला है, तो दो तानाशाही देशों के नाम उत्तर कोरिया और चीन। लोकतंत्र में निर्णय लेने के लिए समय क्यों लगता है? तो लोकतंत्र में निर्णय लेने में अधिक समय लग जाता है, क्यों? क्योंकि निर्णय पर विचार विमर्श होता है और विचार विमर्श होने के कारण अधिक समय लग जाता है। किन दो संस्थाओं संस्थागत कार्यों में लोकतांत्रिक व्यवस्था सफल रहती है? एक तो नियमित और निष्पक्ष चुनाव करवाए जाए, खुली सार्वजनिक चर्चा के लिए में समय अधिक लग जाता है क्योंकि वहाँ विचार विमर्श से निर्णय लिया जाता है। किन दो संस्थाओं लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं सफल रही हैं? निष्पक्ष और नियमित चुनाव हो, नियमित मतलब समय पर, खुली सार्वजनिक चर्चा। किस देश में आय की असमानता सबसे अधिक है? हंगरी में। किस देश में आय की असमानता सबसे सबसे कम है? वो है हंगरी। सबसे अधिक है वो कौन सा है? दक्षिणी अफ्रीका। लोकतंत्र का परिणाम क्या होना चाहिए? ऐसी लोकतांत्रिक सरकार हो जो संविधान की माने और लोगों के प्रति जवाबदेह हो। लोकतांत्रिक शासन की कोई अक्षमता चिंता विषय है, कौन सा है? तो उच्चतर आर्थिक समृद्धि की चिंता रहती है इसमें। लोकतंत्र की चुनौतियाँ, कोई लोकतंत्र की दो चुनौतियाँ कौन सी हैं? तो लोकतंत्र की जो दो चुनौतियाँ लोकतंत्र के विस्तार की, ज़्यादा से ज़्यादा लोकतंत्र का विस्तार किया जाए, और लोकतंत्र को मजबूत कैसे करें, ये भी चुनौती रहती है। भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था की प्रमुख दो चुनौतियाँ कौन सी हैं? तो सरकार के तीनों अंगों के बीच टकराव बना रहता है, संघ और इकाइयों के बीच टकराव, ये चुनौतियाँ रहती हैं। लोकतंत्र की चुनौतियों के समाधान के लिए दो सुझाव, शिक्षा और जागरूकता को बढ़ाया जाए, स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका होनी चाहिए, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की व्यवस्था भी होनी चाहिए।
लोकतंत्र में बुनियादी आधार की चुनौतियों से क्या तात्पर्य है? तो लोकतंत्र में बुनियादी आधार की चुनौती का मतलब है कि मौजूदा गैर लोकतांत्रिक सरकार को गिराने, सत्ता पर सेना के नियंत्रण को समाप्त करने और संप्रभु शासन व्यवस्था को स्थापित करने की चुनौती रहती है। लोकतंत्र के विस्तार की चुनौती से क्या आशय है? इस चुनौती से आशय है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था के जो बुनियादी सिद्धांत हैं उनको सभी क्षेत्रों, सामाजिक समूहों और संस्थाओं पर लागू किया जाए। लोकतंत्र को मजबूत करने की चुनौती से क्या मतलब है या क्या अभिप्राय है? तो लोकतंत्र की को मजबूत करने से मतलब है कि लोकतांत्रिक संस्थाओं और प्रथाओं को मजबूत किया जाए। भारत में लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियाँ हैं जो बेहद घातक हैं। बेहद घातक चुनौतियाँ हैं वो हैं भ्रष्टाचार, जातिवाद, क्षेत्रवाद और भाषावाद और आतंकवाद। लोकतंत्र को मजबूत कैसे किया जा सकता है? तो सरकारी फैसलों में पारदर्शिता हो, लोगों की भागीदारी ज़्यादा से ज़्यादा हो, लोकतांत्रिक संस्थाओं को मजबूत बनाकर भी लोकतंत्र को मजबूत बनाया जा सकता है। बिहार में लोकतंत्र की जड़ें कितनी गहरी हैं? तो बिहार में प्राचीन काल से ही लोकतंत्र विद्यमान है। बिहार के ही वैशाली जिले में लक्ष्यों को द्वारा एक गणराज्य था ये, उनके द्वारा गणतंत्र की स्थापना की गई थी और राज्य शक्ति जनता के हाथों में थी। वह देश जहाँ महिलाओं को सार्वजनिक गतिविधियों में हिस्सा लेने की अनुमति नहीं है, वो देश कौन सा है? सऊदी अरब। नेपाल में किस देश की शासन किस तरह की शासन व्यवस्था है नेपाल में, और लोकतंत्र की स्थापना के लिए कौन सी बाधाएं वहाँ उत्पन्न होती हैं? तो वर्तमान में लोकतंत्र में अल्प व्यस अल्प यूँ कहें कि लोकतंत्र तो है लेकिन लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है उसमें संविधान काफ़ी समय बाद लागू हुआ, तो वहाँ सामाजिक विषमता है, माओवादी विचारधारा है। अल्पवयस्क लोकतंत्र इस प्रकार के लोकतंत्र को बोलते हैं, यानी वहाँ भी लोकतंत्र है वो डेवलप नहीं हुआ। वहाँ सामाजिक विषमता है, माओवादी विचारधारा है और संविधान का अभाव भी है। नेल्सन मंडेला का संबंध किस देश से है? दक्षिणी अफ्रीका। लोकतांत्रिक व्यवस्था के समक्ष चुनौतियाँ कौन सी हैं? लोकतंत्र को मजबूत करना, विस्तार करना, बुनियादी आधार को बन, मजबूत बनाना, इनमें से सभी चुनौतियाँ हैं लोकतंत्र के समक्ष। राजनीतिक सुधारों का काम मुख्यतः करते हैं, कौन करते हैं राजनीतिक सुधारों का? सामाजिक कार्यकर्ता करते हैं, राजनीतिक दल करते हैं, आंदोलन करते हैं, सभी करते हैं राजनीतिक सुधारों का कार्य। सामाजिक राजनीतिक सुधारों में किन उपायों को सफल होने की संभावना अधिक रहती है? तो मीडिया, नागरिक संगठन और लोकतांत्रिक आंदोलन, ये सभी सुधारों के उपाय कर सकते हैं। लोकतंत्र की विभिन्न चुनौतियों के सभी सुझावों का प्रस्ताव किस नाम से जाने जाते हैं? तो आर्थिक सुधार, राजनीतिक सुधार, सामाजिक सुधार, धार्मिक सुधार।
तो लोकतंत्र की विभिन्न चुनौतियों के सभी सुझाव और प्रस्ताव किस नाम से जाने जाते हैं? सूचना के अधिकार कानून 2005 की विशेषता। सूचना के अधिकार 2005 की विशेषता क्या है? तो इसके लिए लोगों को जागरूक बनाने और लोकतंत्र के रक्षक के रूप में ये एक प्रकार के हथियार के रूप में काम कर रहा है और भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाने में तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। लोगों को जागरूक कर रहा है, लोकतंत्र के रक्षक के रूप में काम कर रहा है, भ्रष्टाचार पे अंकुश लगा रहा है। तो 2005 में सूचना का अधिकार कानून कब बना? 2005 में, अक्टूबर 2005 में ये लागू हो गया था। तो ये महत्वपूर्ण कंटेंट आप तक पहुंचाने का प्रयास मेरे द्वारा किया गया है। आपके बेहतर भविष्य के लिए एक बेहतर प्रयास मेरे द्वारा किया गया है। मुझे उम्मीद है कि अब जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें आपको यहाँ से कई प्रश्न देखने को मिलेंगे। मिलते हैं महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट सूचना के साथ। तब तक थैंक्स, ऑल द बेस्ट. परीक्षा में आपकी शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.